तो गाइस भी मेप में जब भी आप अपने बैंक एकाउंट को एड करते हैं तो कभी कभी आप लोगों को एक प्राब्लम का फेस करना पड़ता है और प्राब्लम यह होता है कि उसमें लिक करके चला आता है जब भी आप बैंक एकाउंट को सेलेक्ट करते हो तो वहां फिर ल एसका में प्रॉब्लम क्या है में रिजन क्या है जिसके वज़ासा यह लिखता है तो गौईस यह पे आपने देखा कि मैंने यहां पर स्टेट बैंक आफ इंडिया को सेलेक्ट किया जबकि मेरा सेब नंबर है वही नंबर जो नंबर बैंक एककाउंट में लिंक है उसी से मैंने भीम का आईडी भी बनाया है ठीक लेकिन फिर भी यह इस्यू हो क्यों रहा है तो गाईस इस प्रब्लम का सलूसन बताने से पहले मैं आप लोग को एक चीज बता दूए अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और अगर आपने सस्क्राइब न वाल को स्क्राइब के पर नबरिए ही मत्रीत चानि अवर्लम के घंड में मैं में नंबर मने लिंक है और आपने लोग के सामने यह issue देखनों को मिलेगा ठीक हम बात कर लेते हैं और दूसरी issue क्या हो सकता है ठीक है दूसरा problem ठीक गाइस यार दूसरा problem यह है कि guys mobile में एक होता है mobile banking service ठीक है हार एक खाता में होता है कोई भी बैंक के और इसे एक होता है उसमें एक होता है मोबाईल बैंकिंग सर्विस कभी-कभी होता है कि है कि आपके बैंक अक सर्विस्स कर दे जाती है या भी डिसेबल हो जाता है अजिसके वज़े से आपका मतलब जो जो भी UPS related transaction ओग रहा होता है यह सारे चीजे आपकी मतलब बंद हो जाती है ठीक है आपके मतलब account से कोई भी UPS related transaction नहीं हो पाएगा ठीक है तो ऐसी condition में आप लोगो क्या करना है कि सबसे पहले आपको अधार काड का फोटो कापी लेना है और अपना एक फोटो लेना है साथ में आपको pen card भी लेना है और bank में जा करके आप again KYC कर ले जागा KYC form ले करके और साथ में जो mobile bank की service है ठीक है उसे इनेबल करवा लिजेगा ठीक है और जाहिसी बात है अगर कहीं आप KYC अपडेट कराने जाओगे मैं यह तो मानता हूँ कि आप लोगो का पहले सभी KYC होगा bank account में ठीक है लेकिन जब आप अपडेट कराने जाओगे तो आपका जो mobile banking की service है वो आटोमेटिक आपकी इ इसलिए सबसे पहले कर लें कि आपका यह नंबर एक ही बैंग के लिंग हो ठीक है तब ही आप यह करें और आपका problem शॉल हो जाएगा ठीक है तो यार मैं आप लोग को बस यह चोटा से solution देने की कुशिस कर रहा था है और मैं आशा करता हूं कि आप लोग को यह solution मतलब यार हिलफूल लगा होगा तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना और वीडियो का लाइब भी कर देना यार क्योंकि यार सपोर्ट ही बहुत महतूर रखता है